Hello friend, welcome back to my channel madhuri kitchen vlog. आज हम बनाने जा रहे हैं व्रत के तीसरे दिन का फलाहार। तो आलू हमने उबाल के रख लिया है सुबह ही, और उसमें हम आलू को छील लिए हैं। उसमें हम डाल देते हैं मिर्ची। मिर्चा भी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि मुंह के नीचे आ जाता है, तो इसलिए जो है हम थोड़ा कम ही डालेंगे। और नमक डालेंगे, थोड़ी सी जीरा डाल देंगे इसमें। इसका हमें बनाना है अच्छा वाला पराठा। और ये है सिंघाड़े का आटा। इसके जगह पे आप कुट्टू का आटा भी ले सकते हैं। और इनको हम अच्छे से मैक्स कर मैश कर लेंगे और एक पॉलीथीन ले लेंगे, कोई भी प्लास्टिक ले लें, और इस तरह से चकले पे गोली बना के रख ले। पहले तो थोड़ा सा हम बनाएंगे पूरियाँ, क्योंकि जो है मेरे हस्बैंड को बहुत जल्दी है, तो पराठा में थोड़ा टाइम लगता है सीखने में, और पूरियाँ जल्दी से हो जाती हैं। तो पूरी हम बना लेंगे। ये पतला पतला सा हम बनाएंगे। सुबह का भागम भाग आप लोग समझ ही सकते हैं। इसमें दो तरह का बनाना रहता है, व्रत वाला भी, बिना व्रत वाला भी। तो दोनों साथ के साथ ही हमें बनाना होता है, दोनों टिफ़िन पैक करना होता है। पानी भी गर्म पानी, ठंडा पानी, तो कई तरह का हो जाता है, तो आप समझ सकते हैं। तो इसलिए हम पूड़ी बना देंगे, पूड़ी जल्दी जल्दी हो जाएगा। उसके बाद अपने लिए हम पराठा बनाएंगे आराम से। तो ये बहुत अच्छा पूड़ी बना था, क्रिस्प हुआ था काफ़ी और पतला था, तो अच्छा भी लग रहा था खाने में, हस्बैंड को भी अच्छा लग रहा था। इसके साथ हम सब्ज़ी नहीं बनाएंगे क्योंकि सब्ज़ी आलू नहीं पसंद करते हैं, दोनों लोग नहीं पसंद करते हैं, तो हम लोग इसे चटनी और दही से खाएंगे। और आप पेड़ा भी रखा है तो उससे भी खा सकते हैं। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी क्रिस्प पूड़ी निकल रही है। और हम उतना ही बनाएंगे खाने और टिफ़िन का, बाकी हम बाद में अपने लिए अलग से बना लेंगे। इधर पापा का खाना निकालना है, ससुर जी का, तो साथ के साथ हाथ धुल धुल के बार बार जो है दोनों करना रह रहा है। इनका टिफ़िन लगा लेते हैं। तो इन्होंने मना कर दिया कुछ भी रखने से, लेकिन फिर भी हम ज़बरदस्ती रख दे रहे हैं। तो आप सुबह के भागम भाग वाला, इसी में हमने थोड़ा सा जो भी वीडियो बना शूट हो पाया हमने कर दिया है। अब इधर हम अपनी थाली उनकी लगा देंगे। इसमें हम चटनी रख देते हैं और दही रख देंगे एक साथ, और फल भी रख देंगे। फल हम नहीं दिखा पाते हैं डेली, और क्योंकि अलग से खा लेते हैं ऐसे ही। लेकिन और इसमें हम थोड़ा सा चीनी डालेंगे, मूंगफली मखाना साथ में रख देंगे और थोड़ा सा फल रख देंगे। तो I hope हमारी वीडियो आपको पसंद ज़रूर आई होगी। तो सुबह सुबह भाग भाग के हम बना रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you friend. अब इतना हम बाद में बना लेंगे।